हेलो गाइज, मेरा नाम है राजू और आप देख रहे हैं education 33। डियर, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि Pen को kaise pakde जो आपकी राइटिंग शानदार बनेगी। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखना, नहीं तो आपको बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा। डियर, अगर मैं बात करूं लिखते वक्त Handwriting sudharne की और Handwriting सुधारते वक्त Pen pakadne की, तो दोस्तों इसका कोई तरीका नहीं होता है। जी हाँ गाइज, सपोज that कि आप अगर दाएं हाथ से लिखते हैं, अगर मैं आपसे बोलूं कि बाएं हाथ से लिखो तो आप नहीं लिखोगे, क्योंकि आपका इंटरेस्ट है दाएं हाथ से लिखने की। इसी तरीके से अगर मैं दाएं हाथ से लिखता हूं और मैं अगर बाएं हाथ से लिखूंगा तो मेरा इंटरेस्ट दाएं हाथ से लिखने में है। तो इसी तरीके से अगर आप कुछ भी लिखें तो आपका तरीका अलग है लिखने का, अगर मैं कुछ भी लिखूं तो मेरा तरीका कुछ अलग है लिखने का। अगर आपका राइटिंग बनता है तो आप अपने तरीके से बनाते हैं और अगर मेरा राइटिंग बनता है तो मेरा अपने तरह से बनता है। तो सबका डिफरेंट है, हर चीज़ भगवान ने जो बनाया है सबका अलग-अलग बनाया है, हर चीज़ डिफरेंट है, थोड़ा ना थोड़ा मतलब चेंजिंग है। तो इसी तरीके से अगर आपसे कोई बोले कि Handwriting सुधारते वक्त Pen को kaise pakde, ऐसे पकड़ें वैसे पकड़ें, तो दोस्तों वो गलत है। सबका अलग-अलग रीजन होता है, अलग-अलग तरीका होता है, सबका हॉबीज अलग होता है, मेरा हॉबीज अलग है। जैसे कि मान लीजिए कि आपका इंटरेस्ट है क्रिकेट खेलने में और अगर मैं आपसे बोलूं कि आप डांसिंग करो तो आपका इंटरेस्ट उसमें नहीं है, लेकिन हो सकता है कि आप ज़बरदस्ती डांसिंग करने लग जाओ, क्रिकेट को छोड़ छाड़ के आप डांसिंग में आ जाओ, आपको थोड़ा मज़ा भी आ जाएगा, आप नाच भी लेंगे, तो ये बात अलग है। लेकिन आपका जो पहले इंटरेस्ट था और जो आप ज़बरदस्ती इंटरेस्ट बना रहे हो, दोनों में डिफरेंट है। हो सकता है जो आपको क्रिकेट खेलने में ज़्यादा मज़ा आ रहा है, क्रिकेट खेलने में आप एक्सपर्ट हैं, लेकिन आप डांस करने में एक्सपर्ट नहीं हैं, क्योंकि आपने ज़बरदस्ती इंटरेस्ट को बना रहे हो। तो हो सकता है उससे आप अच्छा डांस कर भी लोगे, लेकिन पहले जैसा जो आपका इंटरेस्ट क्रिकेट खेलने में था, जो अब आप इंटरेस्ट बना रहे हो डांस करने में, तो दोनों को अगर कंपेयर करोगे तो दोनों इक्वल नहीं होगा, ठीक है ना। तो इसी तरीके से Handwriting और आपका हैंड में होता है। इसीलिए डियर फ्रेंड, Handwriting sudharne ke liye pen pakadne ka tarika मायने नहीं रखता है। आपका इंटरेस्ट जैसा है आप वैसा लिखो, कोई दिक्कत नहीं है। आप 7 दिन मेहनत करो, 8 दिन मेहनत करो, नहीं हुआ तो 1 महीने मेहनत करो, हो जाएगा, लेकिन उसके पीछे लगना पड़ेगा। आप ये मत सो, ये मत करना कि आप मतलब मंजिल को पाने के लिए आप रास्ते ही बदलते रहो। तो दोस्तों रास्ता बहुत मिलेगा लेकिन कोई काम का नहीं होगा। इसलिए न बोलता है कि अगर पानी आपको चाहिए तो हर जगह गड्ढा खोदने से नहीं होगा, आपको एक ही जगह गड्ढा करना पड़ेगा। अगर आप 10 जगह गड्ढा करोगे तो नहीं मिलेगा, मेहनत करोगे लेकिन मिलेगा नहीं। तो डियर फ्रेंड, आप बाएं हाथ से लिखते हो तो बहुत अच्छी बात है, आप दाएं हाथ से लिखते हो तो बहुत अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है, आपका Handwriting इंप्रूव हो जाएगी।
इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन आप इसके चक्कर में मत पड़ना कि हैंड राइटिंग पकड़, हैंड राइटिंग सुधारने के लिए पेन को ऐसे पकड़ना है वैसे पकड़ना है, आप तरीके ही बदलते रह जाओगे, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है। हैंड राइटिंग सुधारने के लिए बस टिप्स मायने रखता है। जो आप कोई भी लेटर लिखो, अल्फ़ाबेट को शुरू करो लिखने की, उसको गोल बनाओ, अच्छा से बनाओ, आप उसके ऊपर बैकग्राउंड लाइन दो, अच्छा दिखेगा। बस धीरे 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 ऐसे ऐसे करते करते एक दिन ऐसा होगा कि आपका हैंड राइटिंग इम्प्रूव हो जाएगी। तो डियर, आज की वीडियो में बस इतना ही, और मैं आपसे लास्ट में कहना चाहता हूँ कि हैंड राइटिंग सुधारने के लिए पेन पकड़ने का तरीका मायने नहीं रखता है, ठीक है।